साथियों, जम्मु कश्वीर और लदाख में दुनिया का सबसे बड़ा टूरिस्ट डेस्टनेशन बनने की ख्षमता है। इसके लिए जो बातावान चाहिए, शासन प्रसासन में जो बडलाव चाहिए, वो किये जा रहे हैं। लेकिन मुझे इसमें हर देश्वासी का साथ चाहिए, हर हिंदुस्तानी का साथ चाहिए। एक जमाना था जब बॉलीवूर की फिल्मों के शुटिंग के लिए कश्मीर पसंदिदा जगा थी। उस दौरान शाहिद ही कोई फिल्म बनती हो जिसकी कश्मीर में शुटिंग न होती हो। अब जम्मू कश्मीर में स्थित्या सामान्य होंगी तो देश ही नहीं दुनिया भर के लोग वहां फिल्मों के शुटिंग करने आएंगे। हर फिल्म अपने साथ कश्मीर के लोगों के लिए रोजगार के नए अनेक अउसर भी लेकर आएगी। मैं हिंदी फिल्म अंड़स्ट्री तेलूगो फिल्म अंड़स्ट्री और तमिल फिल्म अंड़स्ट्री और इससे जुड़े से लोगों से आगरा करूंगा कि जम्मू किश्मीर और लदाक में निवेस के बारे में फिल्म की सुटिंग से लेकर थीटर और अन्य साधनों के स्थापणा के बारे में जरूर सोंचे उसको प्राथ्थ्विक्ता दे जो टेकन लोजी की दुनिया से जुड़े लोग हैं चाहे वो प्रशासन में हो यह फिर प्राइवट सेक्टर में उन से भी मेरा आग्रह है कि अपनी नीतियों में अपने फैसलों में इस बात को प्राथ्विक्ता दे कि जम्मू कश्मीर में कैसे टेक्नोलोजी का विस्तार किया जाए वहाँ के नौजवान तेजस्वी हैं अंग्रेजी भाषा के साथ जुड़े हुए है जब वहाँ डीजिटल कॉम्मुनिकेशन को ताकत मिलेगी जब वहाँ बीपियो सेंटर कॉमन सर्विस सेंटर बढ़ेंगे जितना ज़्यादा टेक्नोलोजी का विस्तार होगा उतना ही जम्मू कश्मीर के हमारे भाई बहनों का जीवन आसान होगा उनकी आजीविका और रोजी रोटी कमाने के अवसर बढ़ेंगे साथियों सरकार ने जो फैसला लिया है वो जम्मू कश्मीर और लदा के उन नवजवानों को भी मदद करेगा जो स्पॉर्स की दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं नई स्पॉर्स एकडेमिश नए स्पॉर्स स्टेडियम साइन्टिफिक एंवार्मेंट में ट्रेनिंग उन्हें दुनिया में अपना टैलेंट दिखाने में मदद करेगी